अगला भेद कारक का छठा भेद, संबंध कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी अन्य शब्द के साथ संबंध या लगाव प्रतीत हो, उसे संबंध कारक कहते हैं। संबंध कारक में विभक्तियां सदैव लगाई जाती हैं, ये नहीं कि कहीं लगानी है और कहीं नहीं लगानी। संबंध कारक में हमेशा विभक्ति लगाई जाएगी। देखिए, इनके परसर्ग या कारक चिन्ह हैं का, के, की, रा, रे, री, ना, ने, नी आदि। उदाहरण देखिए, गीता सोहन की बहन है। यहाँ पर की संबंध के लिए प्रयोग किया गया है, गीता और सोहन का संबंध, तो की जो है वो संबंध कारक है। संबंध कारक में एक चीज का ध्यान रखिएगा, संबंध कारक में जिन पदों का संबंध बताया जाता है उसे संबंध, और जिनसे संबंध बताया जाता है, जिनसे संबंध बताया जाता है उन्हें संबंधी कहा जाता है। एक चीज का और ध्यान रखना संबंध कारक में, वाक्य में परसर्ग का प्रयोग। परसर्ग कौन से? का, के, की, रा, रे, री, ना, ने, नी, ये जो परसर्ग है संबंध कारक के, इनका प्रयोग संबंधी, जिनसे संबंध बताया जा रहा है वो संबंधी के लिंग और वचन के अनुसार होते हैं। कैसे? देखिए, जैसे नेहा का भाई, संबंधी भाई है तो यहाँ पर परसर्ग लगा का। नेहा की किताब, किताब संबंधी है, स्त्रीलिंग है, इसलिए यहाँ पर परसर्ग लगा की। नेहा के जूते, संबंधी जूते जो बहुवचन है, इसलिए यहाँ पर परसर्ग लगा के। तो संबंध कारक में परसर्ग होते हैं का, के, की, रा, रे, री, ना, ने, नी, जो संबंधी के अनुसार लिंग और वचन बताते हैं। संबंध कारक के प्रयोग संबंधी नियम देखिए, सर्वनाम की स्थिति में, सर्वनाम सबको पता है, संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं, तो सर्वनाम की स्थिति में संबंध कारक का रूप का, के, की में नहीं होता, किसमें होता है? रा, रे, री। जैसे मेरी पुस्तक, तुम्हारा पत्र, और दूसरा रूप देखिए, संबंध कारक की विभक्तियों द्वारा कुछ मुहावरे भी प्रयोग किए जाते हैं। मुहावरों में भी संबंध कारक लगता है, जैसे कान का कच्चा, आंख का अंधा, बात का धनी। ठीक है, इसमें कान और कच्चा में संबंध है, आंख और अंधा में संबंध है, बात और धनी में संबंध है। तो यहाँ पर मुहावरों में भी संबंध कारक का प्रयोग किया जाता है। कारक का सातवां भेद, कारक का सातवां भेद है अधिकरण कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया का आधार सूचित होता है कि क्रिया का वाक्य में क्या आधार है, उसे अधिकरण कारक कहते हैं। इसके परसर्ग या कारक चिन्ह होते हैं में, पर। उदाहरण देखिए, चिड़िया पेड़ पर बैठी है। यहाँ पर चिड़िया का आधार पेड़ है और यही क्रिया का बैठने का आधार है, पेड़ पर बैठी है, तो यहाँ पर पर अधिकरण कारक है। क्रिया का आधार दो प्रकार से होता है, स्थानवाची भी हो सकता है और समयवाची भी हो सकता है। उदाहरण देखिए, पहले स्थानवाची, मैं समय पर स्टेशन पहुंचा, स्टेशन स्थान। दूसरा देखिए समयवाची, इस बार बोर्ड की परीक्षा मार्च में होंगी। में और पर, यहाँ पर पहला उदाहरण स्थानवाची का था और दूसरा उदाहरण समयवाची का था। इसके अतिरिक्त कई बार परसर्ग रहित अधिकरण का भी प्रयोग किया जाता है। कैसे? देखिए, घर घर जाकर प्रचार कर, यहाँ पर में परसर्ग का लोप है। घर घर में जाकर प्रसार करो की जगह घर घर जाकर प्रसार करो, उस जगह पूर्ण शांति है। दूसरा उदाहरण, उस जगह पूर्ण शांति है, उस जगह पर पूर्ण शांति है। तो अधिकरण का जो परसर्ग पर है उसका लोप किया गया है यहाँ पर। कई बार क्या होता है, तुलना के लिए भी कभी-कभी अधिकरण का प्रयोग किया जाता है। वैसे मैंने आपको पहले बताया था कि तुलना के लिए अपादान कारक का प्रयोग होता है।
मोहन सोहन से अधिक ताकतवर है। लेकिन कई बार अधिकरण कारक का भी प्रयोग किया जाता है, क्योंकि अपवाद हर जगह संभव है। उदाहरण देखिए, पांडवों में युधिष्ठिर सबसे बड़े थे। में यहाँ पर तुलना की गई है पांडवों की कि युधिष्ठिर सबसे बड़े थे। ज्ञान सब बच्चों में होशियार है। सभी बच्चों की तुलना ज्ञान से की गई है और ज्ञान को सबसे अधिक होशियार बताया गया है, तो यहाँ पर अधिकरण कारक का प्रयोग किया गया है।